आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमारा क्वेश्चन है, how many meaningful three letter words can be formed with letters U, T and B using each letter only once in each word. हमें थ्री लेटर्स गिवन है यू, टी और बी, और हमें मीनिंगफुल थ्री लेटर वर्ड्स बनाने हैं और एक लेटर को एक वर्ड में सिर्फ एक ही बार यूज करना है। ठीक है, तो देखते हैं सबसे पहले हम क्या देखेंगे, यू टी और बी को मिला के हमारा क्या बन जाएगा, टी यू बी टब। ठीक है, दूसरा बन जाएगा हमारा बी यू टी बट। हमारी कंडीशंस क्या क्या है, थ्री लेटर वर्ड होना चाहिए पहला तो, दूसरा मीनिंगफुल होना चाहिए, और तीसरा यूज वन लेटर ओनली वंस। यहाँ पे वन ना कह के हम कहेंगे use each letter only once in each word. तो इन कंडीशंस को फॉलो करते हुए हमारे सिर्फ दो ही लेटर्स बनते हैं मीनिंगफुल वर्ड हो जिनका, एक है टी यू बी टब, दूसरा है बी यू टी बट। तो टोटल कितने हो गए ये, दो। ठीक है, तो option A will be our correct answer.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।